Hello friends, welcome to Gurukul classes with the exam academy. जैसा आपको पता है कि हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं सामान्य ज्ञान, मतलब जीके से रिलेटेड यहाँ क्वेश्चन सीरीज को हम डिस्कस कर रहे हैं और ये हमारा जीके की सीरीज का पार्ट फाइव है, जिसमें अगेन आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर आए हुए हैं। तो चलिए यहाँ एक एक क्वेश्चन को वन बाई वन डिस्कस करना हम शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अनुशीलन समिति, अनुशीलन समिति किस प्रकार की समिति थी? तो जानते रहिएगा अनुशीलन जो समिति थी ये जो थी एक क्रांतिकारी संगठन था। और क्रांतिकारी संगठन की बात देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में है, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। तो याद रखना है अनुशीलन समिति जो थी एक प्रकार की क्या थी, क्रांतिकारी संगठन था, ये आपको याद रखना है। हाँ, अगर यही क्वेश्चन आ जाए कि अनुशीलन समिति के संस्थापक कौन थे, तो जानते रहिएगा अनुशीलन समिति के जो संस्थापक थे वो थे सतीश चंद्र बसु। तो आपको याद रखना है कि अनुशीलन समिति का जो जो थी वो किस प्रकार की समिति थी। पहले तो ये क्रांतिकारी संगठन था और ये क्रांतिकारी जो संगठन था इसके संस्थापक कौन थे, तो इसके संस्थापक जो थे वो कौन थे, सतीश चंद्र बसु। ये भी आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाते हैं सेकंड नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुणा नदी के नाम से जानी जाती थी। इसका मतलब कि पहला तो इसका नाम क्या था, अरुणा नदी था, लेकिन अब बाद में नाम उसका बदल दिया गया। तो कह रहे हैं कौन सी वो नदी थी जो पहले अरुणा नदी के नाम से जानी जाती थी। देखिए ऑप्शन में क्या है, सोन, कोसी, चंबल और यमुना। तो जानते रहिएगा वह नदी जो पहले अरुणा नदी के नाम से जानी जाती है अब उसका नाम है कोसी नदी। कोसी देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ बी में है, तो हम बी नंबर को क्लिक कर देंगे। जानते रहिए कोसी नदी को पहले अरुणा नदी कहा जाता था। फिर देखिए आ जाएंगे थर्ड नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि तवा, तवा किसकी सहायक नदी है। तो जानते रहिएगा तवा नामक जो नदी है ये तवा नदी जो है नर्मदा नदी की सहायक नदी है और नर्मदा देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में, तो हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि तवा जो है ये नर्मदा नदी की सहायक नदी है। फिर देखिए फोर्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसको समाप्त किया जा सकता है, किसको समाप्त किया जा सकता है पर भंग नहीं किया जा सकता। अब देखिए ऑप्शन में क्या है, विधानसभा, विधान परिषद, ग्राम पंचायत और नगर पालिका। तो जानते रहिएगा जिसको समाप्त तो किया जा सकता है लेकिन भंग नहीं किया जा सकता, ये है विधान परिषद। और विधान परिषद देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि विधान परिषद को भंग नहीं किया जा सकता, इसको समाप्त किया जा सकता है, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए फिफ्थ नंबर क्वेश्चन आ जाएंगे। फिफ्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कर रहा है कि उन्नीस सौ सात के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी। इसका मतलब कि जो कांग्रेस की जो उन्नीस सौ सात में जो अधिवेशन हुआ था, सूरत में जो अधिवेशन हुआ था, वो सूरत में जो अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी उन्नीस सौ सात में जो हुआ था। तो जानते रहिएगा उन्नीस सौ सात के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता, अध्यक्षता जिन्होंने की थी वो थे डॉक्टर रास बिहारी घोष। और डॉक्टर रास बिहारी घोष दिखे हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में आए हैं, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ सात के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता रास डॉक्टर रास बिहारी घोष जी ने किया था। फिर देखिए आ जाएंगे सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? तो जानते रहिएगा बंगाल का शोक जिसे कहा जाता है वो है दामोदर नदी, और दामोदर देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हम यहाँ पे डी नंबर पे क्लिक कर देंगे। आपको यह रखना है कि बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहा जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे सेवन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उन्नीस सौ सात, 1907 में हुए कांग्रेस के उदारवादी व उग्रवादी नेताओं के बीच संघर्ष एवं मतभेद का कारण क्या था। इसका मतलब कि जो 1907 में कांग्रेस का जो भी अधिवेशन हुआ रहा होगा वहाँ पे कुछ उदारवादी और उग्रवादी नेताओं के बीच में एक संघर्ष का मतभेद, एक मतभेद हो गया था, एक संघर्ष बीच में हो गई थी, तो वो मतभेद का कारण क्या था। देखिए ऑप्शन ए में आया है लोकमान्य तिलक का अपमान, ऑप्शन बी में है राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष का पद, पद का चुनाव, ऑप्शन बी में सी में है बंग भंग विरोध आंदोलन की असफलता, या फिर ऑप्शन डी में है बंग भंग विरोध आंदोलन की कार्रवाई पर मतभेद। तो जानते रहिए इन चारों हमारा जो सही आंसर है वो है राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद का चुनाव को लेकर उनमें मतदान हो गया था, इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन हमारा बी नंबर है, बी नंबर है, यहाँ पे हम राइट आंसर कर लेंगे। याद रखिएगा कि 1907 में हुई कांग्रेस के उदारवादी व उग्रवादी नेताओं के बीच संघर्ष एवं मतभेद का जो मुख्य कारण था वो था कि राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद का चुनाव। तो वो सब अपने अपने अलग अलग विचारधारा में थे, अलग अलग लोगों को सिलेक्ट करना चाहते थे, इसलिए इसी मुद्दे पर उनमें क्या था, संघर्ष हुआ था, ये याद रखिए। फिर देखिए आ जाएंगे एट्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन एक विनाशक नदी कहलाती है? तो विनाशक नदी के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? तो जानते रहिएगा विनाशक नदी के नाम से जो नदी जानी जाती है वो नदी है कोसी नदी। और कोसी नदी देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर हम राइट आंसर कर देंगे। तो याद रखिएगा कोसी नदी को विनाशक नदी भी कहा जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे हम नाइन्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कर रहा है कि राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान अवस्थित है। तो ये कहाँ पे अवस्थित है? तो जानते रहिएगा राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान जो अवस्थित है वो है पटना में। और पटना देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान पटना में अवस्थित है। फिर देखिए आ जाएंगे टेंथ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कर रहा है कि कांग्रेस लीग, कांग्रेस लीग समझौता का दूरगामी परिणाम क्या हुआ? तो जो कांग्रेस लीग जो हुई थी, जो कांग्रेस लीग की जो समझौता हुआ था उसका दूरगामी परिणाम क्या हुआ? देखिए ऑप्शन में ए में क्या है, भारत का विभाजन तथा पाकिस्तान का निर्माण, ऑप्शन बी में है दोनों संस्थाओं ने मिलकर स्वतंत्रता के लिए प्रयास किया, या फिर ऑप्शन सी हिंदू मुस्लिम एकता को बल मिला, या फिर ऑप्शन डी ब्रिटिश सरकार की फूट डालो व राज करो नीति असफल हुई। तो इसका जो कांग्रेस लीग समझौते का जो दूरगामी परिणाम था इन चारों में क्या था? तो जानते रहिएगा इन चारों का जो परिणाम जो निकला था वो था भारत का विभाजन तथा पाकिस्तान का निर्माण। ये जो था कांग्रेस लीग समझौते का जो दूरगामी परिणाम जो निकला वो भारत का विभाजन तथा पाकिस्तान का निर्माण था। तो ये ऑप्शन नंबर देखिए ए में आया है, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर यहाँ पे हम राइट आंसर कर देंगे। आपको याद रखना है कि कांग्रेस लीग समझौते का दूरगामी जो परिणाम हुआ वो क्या हुआ, भारत, भारत का विभाजन तथा पाकिस्तान का निर्माण हुआ था। फिर देखिए आ जाएंगे इलेवन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में कौन सी नदी हिमालय से परे की नदी है? मतलब वो हिमालय से परे की नदी कौन सी नदी है? तो जानते रहिएगा जो नदी हिमालय से परे की नदी है वो है सतलज नदी, और सतलज देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हम यहाँ पे बी नंबर को क्लिक कर देंगे। देखिए क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि कौन सी नदी हिमालय से नहीं निकली है, इस तरह से भी क्वेश्चन आ जाता है, तो वो हमारा रहेगा सतलज नदी। अब यह है कि सतलज नदी जो है कहाँ से निकली हुई है, अगर ये पूछ ले कि सतलज, हाँ एक चीज़ और क्वेश्चन यहाँ बनता है कि सतलज नदी का एक और आ सकता है कि सतलज नदी का पौराणिक नाम क्या है, तो जानते रहिएगा सतलज नदी का जो पौराणिक नाम है वो है सतुर्दी। तो आपको ये भी पॉइंट याद रखना है, क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि सतलज का पौराणिक नाम क्या है, तो पौराणिक नाम क्या है, शतुर्दी है। हाँ, अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि सतलज नदी कहाँ से निकली है, तो जानते रहिएगा सतलज नदी जो निकली है वो राक्षस ताल नाम है, उस जगह का नाम है राक्षस ताल से निकली है। इसी को स्थानीय भाषा में लोग चेन कंबाल के नाम से भी जाना जाता है। तो आपको ये भी पॉइंट याद रखना है कि जानते रहिएगा सतलज नदी जो है हिमालय से परे की नदी है, ये इन, इनका पौराणिक नाम क्या है, सतुर्दी है। और अगर ये कहें कि कहाँ से निकली है, तो आपको जैसे बताया गया कि ये राक्षस ताल से निकली हैं, जिसे स्थानीय नाम या स्थानीय भाषा में लोग चेन संबाव के नाम से भी जाना जाता है। तो मैं भी ये क्लियर हो गया होगा आपको। आ जाते हैं हम देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा गुजरात का बंदरगाह कस्बा नहीं है। तो जानते रहिएगा इन चारों की बात कर, देखिए देखिए पहला हम क्या है, आया है जामनगर, ओखा, पोरबंदर और वेरावल। तो जानते रहिएगा इन चारों की बात करें जो गुजरात का बंदरगाह का कस्बा नहीं है वो है option number A Jamnagar. Jamnagar जानते रहिएगा गुजरात का बंदरगाह का कस्बा नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए को यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। अच्छा, थोड़ा कुछ और भी पॉइंट जान लेते हैं, जानते रहिएगा। अभी अगर ये रहे कि कौन कौन सी बंदरगाह गुजरात में है तो उसका नाम भी जान लेते हैं। जानते रहिएगा गुजरात में जो बंदरगाह है वो है कांडला है, ओखा है, वेदी है, वेरावली है और सिक्का है और पोरबंदर है। ये सब क्या हैं, ये गुजरात के बंदरगाह हैं, जानते रहिएगा ये सभी मुख्य बंदरगाह हैं। और देखिए इसमें नाम जो पूछा गया था कौन सा कस्बा बंदरगाह का कस्बा नहीं है, तो वो जो है हमारा जामनगर, जामनगर नहीं है। और ओखा, पोरबंदर, वेरावल ये सभी क्या है, हैं यहाँ वेरावल नहीं वेरावली होना चाहिए था। और यहाँ देखिए सभी यहाँ नाम दे दिए गए हैं मुख्य, यहाँ कांडला हो गया, ओखा हो गया, वेदी हो गया, वेरावली हो गया, सिक्का हो गया और पोरबंदर, ये मुख्य बंदरगाह हैं कहाँ के, गुजरात की, ये आप याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाते हैं थर्टी नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बंगाल विभाजन के पीछे ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य क्या था। तो जानते रहिएगा बंगाल विभाजन के पीछे ब्रिटिश सरकार का जो मुख्य उद्देश्य था वो था बंगाल में बढ़ते हुए राष्ट्रवाद को दबाना। ये देखिए ये देखिए ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी में है कि बंगाल में बढ़ते हुए राष्ट्रवाद को दबाना, इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी को हम क्लिक कर देंगे। याद रखिएगा चूंकि बंगाल में सभी क्रांतिकारी इकट्ठा होकर वहीं से सारी चीज़ें प्लानिंग की जाती थी और ब्रिटिश सरकार पूरी तरह से घबरा गई थी, परेशान हो गई थी और वो चाह रही थी कि इन सबको अलग करने के लिए इसको अगर विभाजित कर दिया जाए तो सब लोग एकत्रित नहीं हो पाएंगे। तो इनके ये क्रियाकलापों से बचने के लिए यह कह रहे हैं इतने परेशान होकर उस जो भी राष्ट्रवाद की भावना जो हर जगह वहाँ से ही स्टार्ट हो रही थी, बंगाल से ही, इसलिए उन्होंने बंगाल को विभाजन करने का निर्णय ले लिया ब्रिटिश सरकार ने। तो बंगाल का विभाजन के पीछे जो ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य था वो क्या था? बंगाल में बढ़ते हुए राष्ट्रवाद को दबाना। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा सी यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे हम फोर्टीन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो जानते रहिएगा बिहार का शोक जिस नदी को कहा जाता है वो नदी है कोसी नदी। और कोसी नदी देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में आया है, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि कोसी नदी जो है बिहार का शोक कहलाती है। तो आइए इसके अलावा कुछ और भी पॉइंट्स जान लेते हैं कि कुछ और नदियां हैं जो शोक कहलाती हैं, तो कहाँ की कौन सी नदी शोक कहलाती है, थोड़ा सा दो चार पॉइंट इसको भी आइए डिस्कस कर लेते हैं। याद रखिएगा दामोदर नदी बंगाल का शोक कहलाती है, महानदी जो है उड़ीसा का शोक कहलाती है, कोसी नदी बिहार का शोक कहलाती है, और पीली नदी जो है ये चीन का शोक कहलाती है, और मे, मेकांग नदी जो है ये कंबोडिया का शोक कहलाती है, जिसको स्क्रीन पर आप देख भी सकते हैं। तो आपको ये सारे पॉइंट्स याद रखने हैं कि दामोदर नदी बंगाल का शोक कहलाती है, महानदी उड़ीसा का शोक कहलाती है, कोसी नदी बिहार का शोक कहलाती है, पीली नदी चीन का शोक कहलाती है, और मेकांग नदी जो है कंबोडिया का शोक कहलाती है। तो मे भी ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब आ जाते हैं देखिए फिफ्टीन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक ओडिशा तट पर स्थित है। इसका मतलब कि जो यहाँ पे बंदरगाह दिए गए हैं इन बंदरगाहों में कौन सा ऐसा बंदरगाह है जो ओडिशा में स्थित है। तो जानते रहिएगा ओडिशा में जो बंदरगाह स्थित है वो है आपका पारादीप। और पारादीप देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में है, तो हम यहाँ पे सी नंबर को क्लिक कर देंगे। याद रखना है कि पारादीप जो है ये बंदरगाह ये ओडिशा तट पर स्थित है। हाँ, अगर अदर बात करें हल्दिया, ये हल्दिया जो बंदरगाह है ये ये कहाँ पे स्थित है, तो जानते रहिएगा ये जो हल्दिया है ये है पश्चिम बंगाल में। और मुंबई बंदरगाह की बात करें तो मुंबई तो मुंबई में ही है। मुंबई के लिए ये पॉइंट आपको याद रखना है कि मुंबई जो बंदरगाह मुंबई में तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ ये हमारे देश का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है, ये भी आपको याद रखना है। अगर बात करें कि विशाखापट्टनम ये जो है बंदरगाह ये कहाँ पे है, तो जानते रहिएगा विशाखापट्टनम जो बंदरगाह है ये है आंध्र प्रदेश में, और जानते रहिएगा यह देश का चौथा सबसे बड़ा बंदरगाह है, ये भी आपको याद रखना है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने रख लेना है कि जैसे क्वेश्चन हमारा कह रहा था उड़ीसा तट पर कौन सा है, तो उड़ीसा तट पर तो पारादीप हो गया, लेकिन अदर क्वेश्चन ऑप्शन की बात करें हल्दिया जो है ये पश्चिम बंगाल में है, और मुंबई जो है ये मुंबई में है ही, लेकिन इसको इसमें मुंबई में ये याद रखना है कि ये, ये हमारे देश का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। और विशाखापट्टनम के बारे में आपको ये याद रखना है कि विशाखापट्टनम बंदरगाह है आंध्र प्रदेश में, और यह जानते रहिएगा देश का सबसे बड़ा चौथा बंदरगाह है, ये भी आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाते हैं सिक्सटीन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बंगाल विभाजन, बंगाल विभाजन के विरुद्ध विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था। तो जानते रहिएगा बंगाल विभाजन के विरुद्ध विद्रोह का नेतृत्व जिन्होंने किया था वो थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। और सुरेंद्रनाथ बनर्जी देखिए हैं ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है बंगाल विभाजन के विरुद्ध विद्रोह का नेतृत्व जिन्होंने किया था वो कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। फिर देखिए आ जाते हैं हमारा सेवनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो जानते रहिएगा वह नदी जो दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है वो नदी है बेतवा नदी। और बेतवा नदी देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हम यहाँ पे डी नंबर को क्लिक कर देंगे। आपको याद रखना है कि बेतवा नदी जो है ये दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे एटीन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में भारत में अंतःस्थलीय जलमार्गों के लिए प्रयोग की जाने वाली नदी कौन सी है? तो जानते रहिएगा भारत में अंत अंतस्थलीय जलमार्गों के लिए प्रयोग की जाने वाली जो नदी है वो नदी है गंगा नदी। और गंगा नदी देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अंतस्थलीय जलमार्गों के लिए प्रयोग की जाने वाली जो नदी है वो कौन सी है? गंगा नदी है। फिर देखिए आ जाते हैं नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि स्वदेशी आंदोलन, जो स्वदेशी आंदोलन जो हुआ था, करें ये शुरुआत क्यों किया गया, क्यों हुआ, इसके पीछे का कारण क्या था? तो स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत किया गया तो किस लिए किया गया, किसके फलस्वरूप किया गया? तो देखिए ऑप्शन ए में है बंगाल बंगाल विभाजन के विरोध के रूप में किया गया था स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत, या फिर भारतीय माल के उपयोग को प्रोत्साहित करने के लिए किया गया था, या फिर जलियांवाला बाग में भारतीयों की हत्या हो गई थी उसके विरोध में स्वदेशी आंदोलन किया गया था, या फिर ऑप्शन नंबर डी में है भारत में उत्तरदायी सरकार बन सकने में ब्रिटिश सरकार की असफलता के कारण की वजह से स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था। तो जानते रहिएगा स्वदेशी आंदोलन शुरू होने का जो मुख्य कारण था वो था बंगाल विभाजन का विरोध के रूप में ये शुरू किया गया था। और बंगाल विभाजन की बात देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि स्वदेशी आंदोलन की जो शुरुआत होने का जो मुख्य कारण था वो था बंगाल विभाजन का विरोध करना, विरोध करने के लिए ये किया गया था, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी कौन है? तो जानते रहिएगा विश्व की सबसे बड़ा नदी द्वीप, उस नदी द्वीप का नाम क्या है? माजुली। और इसका निर्माण करने वाली जो नदी है वो नदी है आपकी ब्रह्मपुत्र। और ब्रह्मपुत्र देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कई क्वेश्चन बन सकते हैं, एक से ज़्यादा। पहला क्वेश्चन तो यही है कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली जिसका नाम है का निर्माण करने वाली नदी कौन है? ब्रह्मपुत्र। दूसरा क्वेश्चन ये बन सकता है कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन है, तो कौन है? तो वो माजुली है, ये आपको याद रखना है। और तीसरा इसमें क्वेश्चन ये बन सकता है कि याद रखिएगा कि अ, कौन सी वो नदी है जिसका उद्गम भारत में नहीं हुआ? तो जानते रहिएगा ऐसे वह नदी जिसका उद्गम भारत में नहीं हुआ है वो भी ब्रह्मपुत्र नदी ही है। अगर यह है कि ठीक है भारत में इसका उद्गम नहीं हुआ है तो कहाँ से निकली है ये नदी? तो ये तिब्बत से निकली है, आपको याद रखना है।
तो आपको ये सारे पॉइंट्स याद रखना है। पहला क्या है कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? माजुली, ठीक है। और इसका निर्माण कौन सी नदी करती है? ब्रह्मपुत्र। और ये क्वेश्चन आ जाए कि ब्रह्मपुत्र का उद्गम कहाँ हुआ है, तो आपको याद रखना है तिब्बत में हुआ है। और ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि कौन सी वो नदी है जिसका उद्गम भारत में नहीं हुआ है, तो आपको याद रखना है वो ब्रह्मपुत्र नदी है, क्योंकि इसका उद्गम तिब्बत में हुआ है। फिर देखिए आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन में, हमारा ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय राजमार्ग सेवन जो आया है ये नहीं गुजरता है, तो कहाँ से नहीं गुजरता है या किस राज्य से नहीं गुजरता है? देखिए ऑप्शन में क्या है, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, केरल। तो जानते रहिएगा राष्ट्रीय राजमार्ग जो सेवन है ये जो है ये नहीं गुजरता है केरल से। और केरल देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय राजमार्ग जो सेवन है वो केरल से नहीं गुजरता है। फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेंटी टू नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में गणपति उत्सव, गणपति जो उत्सव होता है इसका प्रारंभ करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो जानते रहिएगा महाराष्ट्र में गणपति जो उत्सव मनाया जाता है इसको शुरू करने का जो श्रेय है ये है बाल गंगाधर तिलक जी को। और बाल गंगाधर तिलक देखिए यहाँ ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि महाराष्ट्र में गणपति उत्सव का प्रारंभ करने का जो श्रेय दिया जाता है वो दिया जाता है बाल गंगाधर तिलक जी को। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो कह रहे हैं तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो याद रखिएगा तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत स्थित है वो सिंधु भी है, सतलज भी है और ब्रह्मपुत्र भी है। इसलिए हमारा जो ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, इनमें से सभी हम डी नंबर को क्लिक कर देंगे। आपको याद रखना है कि तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस जिन जिन नदियों का स्रोत स्थित है वो नदियां हैं, सिंधु नदी भी है, सतलज भी है और ब्रह्मपुत्र भी है। इन तीनों नदियों का जो है उद्गम स्रोत कहाँ पे है? तिब्बत में मानसरोवर झील के पास है। इसलिए हमारा यहाँ ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि डब्ल्यू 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 को सृजित करने का श्रेय किसे है? मतलब जो आप वेबसाइट में देखते हैं ना डब्ल्यू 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 डॉट करके जो भी वेबसाइट बनाई जाती है, तो कहें जो डब्ल्यू डब्ल्यू का जो कॉन्सेप्ट है ये किसने दिया था, इसका श्रेय किसे जाता है? तो जानते रहिएगा डब्ल्यू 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 का सृजित करने का जो श्रेय जाता है ये जाता है टिम बर्नर्स ली को। और टीम बर देखिए बर्नर्स ली आए हैं, देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो यहाँ पे हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू को सृजित, सृजित मतलब होता है बनाने का जो श्रेय है ये गया है टिम बर्नर्स ली को जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे 25 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय की जाता है। तो मतलब मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई इसका स्थापना करने का जो श्रेय जाता है वो किसे जाता है? तो जानते रहिएगा मुस्लिम लीग की स्थापना का जो श्रेय जाता है ये जाता है सलीम मुल्ला को, और सलीम मुल्ला देखिए हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा मुस्लिम लीग जैसे ही हम नाम लेते हैं तो मोहम्मद, मोहम्मद अली जिन्ना का नाम आ जाता है तुरंत, लेकिन आपको याद रखना है कि मुस्लिम लीग की स्थापना का जो श्रेय जाता है वो मोहम्मद अली जिन्ना को नहीं बल्कि अली सलीम मुल्ला को जाता है, ये याद रखिएगा। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ सी में राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे 26 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सिंधु नदी की लंबाई उतनी ही है जितनी कि ब्रह्मपुत्र नदी की। तो कह रहे हैं यह लंबाई कितनी है। देखिए फिर से क्वेश्चन समझ लीजिए, कह रहे हैं कि सिंधु नदी की लंबाई उतनी ही है जितनी ब्रह्मपुत्र की है। तो कह रहे हैं कि ये लंबाई है कितनी, दोनों नदियों की लगभग सेम ही है, तो कह रहे हैं ये लंबाई कितनी है। तो जानते रहिएगा सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्र दोनों नदियों की जो लंबाई है वो है 2900 किलोमीटर, और 2900 किलोमीटर देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सिंधु सिंधु नदी की लंबाई कितनी है, तो 29 किलोमीटर होगी। अगर आ जाए ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी है, तब भी हमारा ऑप्शन क्या होगा, 2900 किलोमीटर ही रहेगी, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाएंगे 27 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ट्राई, ट्राई निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की नियामक संस्था है। नियामक का मतलब होता है नियम बनाने वाली संस्था, मतलब जो ट्राई है ये किस संस-, ये किस टाइप की संस्था है, किस क्षेत्र के लिए नियम, रूल्स और रेगुलेशन निर्माण करती है या बनाती है। तो जानते रहिएगा ट्राई जो है ना ये दूरसंचार से संबंधित नियामक संस्था है, और दूरसंचार देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हम यहाँ पे डी नंबर क्लिक कर देंगे। आपको याद रखना है कि ट्राई जो है ये जो जिस क्षेत्र की नियामक संस्था है वो कौन सा क्षेत्र है, दूरसंचार क्षेत्र है, आपको याद रखना है, टेलीकॉम। फिर देखिए आ जाएंगे 28 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था। तो जानते रहिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम विभाजन हुआ था वो हुआ था 1907 में, और 1907 देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में है, तो हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। आपको याद रखना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम विभाजन हुआ था वो हुआ था 1907 में। फिर देखिए आ जाए इंडेक्स नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 29 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तिब्बत में बहने वाली नदी जिसका क्या कहते हैं, सांग, सांगपो कहते हैं, कह रहे हैं निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती है। इसका मतलब कि बहती तो ये नदी तिब्बत में है, लेकिन भारत में जब ये प्रवेश करती है तो किस राज्य से होकर ये भारत में प्रवेश करती है। तो जानते रहिएगा तिब्बत में बहने वाली नदी जिसका नाम क्या है, सांगपो है, ये याद रखिएगा ये अरुणाचल प्रदेश से होते हुए भारत में प्रवेश करती है। और अरुणाचल प्रदेश की बात देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि तिब्बत में बहने वाली नदी जिसका नाम क्या है, सांगपो है, ये अरुणाचल प्रदेश से होकर भारत, भारत में प्रवेश करती है। फिर देखिए आ जाएंगे 13 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वह पत्तन जिसे देश का पहला कोप्रेंट पत्तन का दर्जा प्राप्त है वो है। तो अब देखिए यहाँ थोड़ा सा समझ लेते हैं पहले कि ये पत्तन क्या है, जिनको नहीं समझ में आ रहा है तो थोड़ा सा जान लीजिएगा कि पत्तन जो होता है ये भी एक प्रकार का बंदरगाह ही होता है। अब देखिए बंदरगाह और पत्तन में दोनों ऑलमोस्ट सेम होते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट होता है, इसको समझ लेते हैं। देखिए पहले समझ लेते हैं बंदरगाह क्या होता है, पत्तन, दोनों में डिफरेंस समझ लेते हैं। तो जानते रहिएगा बंदरगाह जो होते हैं ये प्राकृतिक होते हैं और पत्तन जो होता है ये मानव निर्मित होते हैं। मतलब जहाँ जहाज आके रुकती है, जो प्राकृतिक रूप से है, गहराई है, जहाँ जहाज आके रुकते हैं उसको बंदरगाह बोलते हैं, लेकिन मानव निर्मित जो होता है उसे हम बोलते हैं पत्तन बोलते हैं। दूसरा डिफरेंट क्या है कि जो जो बंदरगाह होता है ये प्राकृतिक तो होता है लेकिन इसमें गहराई बहुत ज़्यादा होती है, और जो मानव निर्मित होता है उसे पत्तन कहते हैं, और इसकी जो जल की गहराई होती है वो सीमित होती है, बहुत ज़्यादा नहीं होती है। तीसरा डिफरेंट क्या है कि जो बंदरगाह होता है तो प्राकृतिक होता है, जल की गहराई होती है, साथ ही साथ जहाज़ यहाँ कई दिनों तक सुरक्षित खड़े हो सकते हैं, रुक सकते हैं। लेकिन पत्तन की बात करें तो ये मानव निर्मित होते हैं, जल की गहराई भी कम होती है और जहाज़ इसमें आते जाते रहते हैं, यहाँ रुकते नहीं हैं। बस ये डिफरेंट होता है बंदरगाह और पत्तन में। तो अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि वह पत्तन जिसे देश का पहला कोपरेंट पत्तन का दर्जा प्राप्त है वह है, तो वो कौन सा है? तो जानते रहिएगा वो पत्तन है आपका एनोर पत्तन। और एनोर पत्तन देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में आया है, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि वह पत्तन जिससे देश का पहला कोपरेंट पत्तन का दर्जा प्राप्त है वह है एनोर पत्तन। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्टी वन क्वेश्चन कह रहा है कि लंदन में इक्की तेरह मार्च को सर माइकल ओ डायर को गोली मारा गया, तो किसने मारा था? तो लंदन में लंदन में तेरह मार्च को सर माइकल ओ डायर को गोली मारा गया। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि लंदन में जाकर तेरह मार्च को सर माइकल ओ डायर को किसने गोली मारी थी यहाँ से जाकर? तो जानते रहिएगा जिन्होंने उनको गोली मारी थी वो थे ऊधम सिंह। और ऊधम सिंह देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि लंदन में जाकर तेरह मार्च को सर माइकल ओ डायर जो कि अंग्रेज थे उनको गोली जिसने मारा था वो कौन थे? ऊधम सिंह थे। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में आ जाते हैं। देखिए थर्टी टू नंबर हमारा क्वेश्चन कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है? तो अभी आपको बताया गया था, इससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं। तो वह नदी जिसका उद्गम भारत में नहीं है वो कौन सी है? ब्रह्मपुत्र नदी है। और इसका उद्गम फिर कहाँ है? आपको बताया गया था इसका उद्गम जो है वो कहाँ पे है, वो है तिब्बत में, ये आपको बताया गया था। तो तिब्बत में इसका क्या है उद्गम स्थान, इसका भारत में नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी थ्री नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा माल भारक पत्तन है। तो माल भारक पत्तन जो है ये पतन नहीं होगा, पत्तन होगा, याद रखिएगा। तो दक्षिण दक्षिण एशिया दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा जो माल भारक जो पत्तन है वो जानते रहिएगा वो है आपका मुंबई। और मुंबई देखिए आया है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा यहाँ पे सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में आ जाते हैं। देखिए थर्टी फोर नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अल हिलाल अल हिलाल समाचार पत्र किसके द्वारा राष्ट्रीय प्रचार के लिए शुरू किया गया था? तो जानते रहिएगा अल हिलाल समाचार पत्र जो प्रकाशित किया जा रहा था और इसका उद्देश्य क्या था, राष्ट्रीय राष्ट्रीयता भावना को जगाने के लिए इसको प्रचार किया जा रहा था। तो जानते रहिएगा अल हिलाल समाचार जिनके द्वारा राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए शुरू किया गया था वो थे, याद रखिएगा, अबुल कलाम आज़ाद। और अबुल कलाम आज़ाद दिखे हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अल हिलाल समाचार पत्र अबुल कलाम आज़ाद द्वारा राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए शुरू किया गया था, ये याद रखिएगा। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी फाइव नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः स्थित है। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों नदियों का जो उद्गम स्थान है वो कहाँ है? देखिए ऑप्शन में दो दो दिया गया है ऑप्शन। देखिए नेपाल और तिब्बत में, ऑप्शन बी में है तिब्बत और सिक्किम में, ऑप्शन सी में है उत्तर प्रदेश तथा तिब्बत में, और ऑप्शन डी में है उत्तराखंड और तिब्बत में। तो जानते रहिए गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का जो उद्गम स्थान है वो याद रखिएगा वो है उत्तराखंड और तिब्बत में। तो इसका मतलब गंगा जो है उत्तराखंड से निकली है और ब्रह्मपुत्र जो है वो कहाँ से निकली है? तिब्बत में निकली है। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो डी होगा, हम यहाँ पे डी नंबर को क्लिक कर देंगे, हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पारादीप, पारादीप बंदरगाह कहाँ है? तो जानते रहिएगा पारादीप नामक जो बंदरगाह है जानते रहिएगा ये है उड़ीसा में, और उड़ीसा देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारा यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि पारादीप नामक बंदरगाह जो है वो उड़ीसा में है। फिर देखिए आ जाएगा नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस गवर्नर जनरल ने उन्नीस सौ ग्यारह में भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा की थी? तो जानते रहिएगा जिस गवर्नर जनरल ने उन्नीस सौ ग्यारह में भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा की थी वो था लॉर्ड हार्डिंग्स। और लॉर्ड हार्डिंग्स देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में है, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि लॉर्ड हार्डिंग्स ने गवर्नर जनरल जो थे ये उन्नीस सौ ग्यारह में भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित करने की इन्होंने घोषणा की थी। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा थर्टी एट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो जानते रहिएगा सुंदरवन का डेल्टा जो नदी बनाती है वो नदी है गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी। ये दोनों ही नदियां सुंदरवन का डेल्टा बनाती हैं और गंगा ब्रह्मपुत्र की बात देखिए ऑप्शन नंबर सी में आया है यहाँ पे, इसलिए हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सुंदरवन का डेल्टा गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों ही नदियां बनाती है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए थर्टी नाइन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कोझीकोड बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो जानते रहिएगा कोझीकोड जो बंदरगाह जो है ये स्थित है केरल में, और केरल देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि कोझीकोड बंदरगाह जो है वो केरल में स्थित है। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे फोर्टीन नंबर और हमारा आज का ये लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, अनुशीलन समिति संबंध है। तो अनुशीलन समिति जो है ये किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा अनुशीलन जो समी, जो समिति है ये संबंधित है वी डी सावरकर से, और वी डी सावरकर देखिए यहाँ ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। और अनुशीलन समिति का संबंध न तो भगत सिंह जी से है, मतलब भगत सिंह जी से है, न तो चंद्रशेखर आजाद जी से है, न तो दादा भाई नौरोजी से ही है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो डी है, ए है सॉरी, वी डी सावरकर, इनका संबंध अनुशीलन समिति से है, इतना याद रखिएगा। आपको बताया गया था अनुशीलन समिति के संस्थापक कौन है, तो आपको जैसा पहले ही बताया गया है कि अनुशीलन समिति के जो संस्थापक हैं वो कौन है, वो हैं सतीश चंद्र, सतीश चंद्र बसु। तो सतीश चंद्र बसु जो हैं ये कौन है? ये हैं इसके संस्थापक हैं। याद आपको रखना है कि ये कौन है, ये हैं संस्थापक। किसके संस्थापक हैं? ये संस्थापक हैं अनुशीलन समिति से संबंधित, ये इतना याद रखिएगा। तो मे भी आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा जो भी हमने यहाँ पे 14 यहाँ पे क्वेश्चन किए हैं। अगर सारी क्लियर हो रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहेंगे। तो चलिए आज के इतने रखते हैं। Thank you very much for watching this video. Thank you.